अध्यात्म ही एक रास्ता है, आत्मा की पावर ही एक रास्ता है। अंदर की जागृतता, अंदर की लाइट, आत्मा का प्रकाश, आत्मज्ञान, अध्यात्म का ज्ञान, अध्यात्म की शक्ति ऐसा, ऐसी शक्ति है जो आपको हर मुसीबत से, आप कोई भी कोने में, कोई भी, आप सपने में भी फंस गए हैं तो भी आप उसमें से निकल सकते हैं, है ना। कहने का मतलब यह है कि ये ऐसी शक्ति है जो फ्री विल की, संकल्प की शक्ति, अध्यात्म की शक्ति, विचारों की शक्ति, पॉजिटिव रहने की शक्ति, हर पल पॉजिटिव रहने की शक्ति, हर पल अपने आप को बूस्टअप करने की शक्ति, अपने आप को कहीं पे भी फंस गए हो बाहर निकालने की शक्ति, ये आएगी विश्वास से, परम विश्वास, बेहद के परम पिता के ऊपर परम विश्वास। इतना विश्वास रखो, इतना विश्वास रखो कि मैं कहीं पर भी कैसी भी सिचुएशन में फंस जाऊं, मेरे बेहद के परम पिता मेरे साथ ही है, हर पल वो मेरे साथ है, हर पल एक नई अवेयरनेस, नई शक्ति, नई लाइट वो मुझे दे रहे हैं। आप देखो ऑब्जर्वर है, आपने देखा कि ऑटम्स जब ऑब्जर्वर उसको ऑब्जर्व कर रहा है तो ऑटम्स एक अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं, और जब उस ऑटम को की गन से फायर किया गया एक पर्दे के ऊपर और उसको कोई देखने वाला नहीं था, तो वही ऑटम अपनी मन की तरीके से काम कर रहे थे। लेकिन जब उसके ऊपर ऑब्जर्वर रखा गया तो वो ऑटम्स एक अलग तरीके से बिहेव करने लगे। जैसे एक छोटा सा बच्चा, अगर उसको कोई देख नहीं रहा है तो वो अपनी मस्ती में मस्त है, लेकिन जब आप उसके सामने बैठ के उसको देख रहे हो तो वो बच्चा एक कॉन्शियस में है, उसको एक जागरूकता है कि मुझे कोई देख रहा है, राइट। इसीलिए शास्त्रों में यही बताया गया कि हर पल वो परमात्मा तुम्हें देख रहा है, हर चीज। इसीलिए वो उसको याद रखो कि वो तुम्हें देख रहा है, तुम अभी देख रहे हो। जब ऑब्जर्वर हमें ऑब्जर्व करता है तो हम एक अलग तरीके से बिहेव करते हैं, क्योंकि हम उसके कंट्रोल में हैं, हम उसकी फोकस में हैं, हम उसकी पावर में हैं, उसकी किरणों में हैं, हम उसकी याद में हैं, हम उसकी प्रेम में हैं। तो हम उसको याद करें, वो हमें याद करें। तो ये है ऑब्जर्वर। ऑब्जर्वर मतलब परमात्मा, वो इस वक्त हमें देख रहा है, इस वक्त हमें जागृति से, हमें, हम उसकी अवेयरनेस में हैं, हम एक इस तरीके की उस पावर को प्रतिपल ले रहे हैं जब हम उसकी याद में होते हैं। जब वो हमें ऑब्जर्व करता होता है तो जैसे एक छोटा बच्चा खेल रहा है तो उसके माँ बाप जब उसे देख रहे हैं तो उसको कहीं पर भी गिरने नहीं देते, उसको चोट आने नहीं देते। ऐसे ही तरीके से परमात्मा जब हम उसके ऑब्जर्वेशन में होते हैं, जब हम उसको याद करते हैं तो हर वक्त वो हमें मदद करता है। तो हमारा प्रश्न, अगर हमारा फ्री विल यूज करके हमने एक पॉजिटिव कर्म किया, अच्छी सोच की, उस ऑब्जर्वर, उस परमात्मा, उस परम लाइट, परम प्रकाश के हमारे क्रिएटर को हमने याद किया, तो हमने एक नई शुरुआत की, एक नए, एक नए संकल्प के साथ एक नई शुरुआत की कि वो हमारे पास हर पल है, कि वो हमें देख रहा है, वो हमें ऑब्जर्व कर रहा है, वो हमें हर पल परम प्रकाश परम लाइट दे रहा है। हमारा माइंड, और इस वक्त संकल्प करिए आप सभी कि मेरा माइंड मेरे कंट्रोल से बाहर कभी जा ही नहीं सकता। चाहे आपके अंदर कोई आत्मा प्रवेश करने की बात हो, कोई आपको बोल दे आपको भूत प्रेत पकड़ा है, कोई बोले आपके ऊपर काला जादू हुआ है, कोई बोले आपके ऊपर सफेद जादू हुआ है, या कैसा भी जादू हुआ है, या तांत्रिक किया या कुछ भी किया, आपका एक संकल्प ही, आपका ये अवेयरनेस कि मेरे साथ तो मेरे बेहद के परम पिता है, मेरे साथ तो मेरे उस वो क्रिएटर मेरे साथ है जो मेरे को, मैं उनके ऑब्जर्वेशन में हूँ, मेरे से कोई गलती नहीं हो सकती और ना ही वो मुझे गलत करने देंगे, ना ही मुझे उस सिचुएशन में, हर सिचुएशन में मैं कैसी भी कर्म बंधन सामने आए, मेरे पास वो ज्ञान की शक्ति है, वो जागृतता की शक्ति है, वो अवेयरनेस की शक्ति है कि मैं हर सिचुएशन से बाहर निकल के ही रहूंगा। यही हमारा संकल्प होना चाहिए।